यूपी के बुलंदशहर हिंसा में कथित तौर पर इंस्पेक्टर सुबोध सिंह को गोली मारने वाले फौजी Jitendra Malik उर्फ जीतू को गिरफ्तार कर लिया गया है। जीतू राष्ट्रीय राइफल्स में तैनात है और वह छुट्टी पर बुलंदशहर स्थित अपने घर आया था। आरोप है कि हिंसा के दिन जीतू भी मौके पर मौजूद था और एक वायरल वीडियो में वह एक अवैध कट्टा लिए हुए दिखाई पड़ रहा है। आशंका जताई जा रही है कि उसने इंस्पेक्टर की गोली मारकर हत्या की थी। वहीं आरोपी जीतू की पत्नी और भाई ने उसे निर्दोष बताया है। जीतू के भाई धर्मेंद्र मलिक ने मीडिया से कहा है कि उसके भाई को साजिश के तहत फंसाया जा रहा है, वह इंस्पेक्टर की मौत में शामिल नहीं था। धर्मेंद्र ने दावा किया है कि उसके पास ऐसे सबूत हैं जिससे यह साबित हो जाएगा कि उसका भाई उस वक्त घटनास्थल पर मौजूद नहीं था। वह सी एम से मदद की अपील करता है। वहीं जीतू की पत्नी का कहना है कि उसका पति निर्दोष है। वह हिंसा वाले दिन बुलंदशहर में ही था, लेकिन वह हिंसा में शामिल नहीं था। बता दें कि जीतू का भाई धर्मेंद्र मलिक खुद भी आर्मी में है और वह पुणे में तैनात है। सूत्रों की माने तो यूपी पुलिस जीतू को बुलंदशहर भी ले जा सकती है। उसे शुक्रवार देर रात हिरासत में लिया गया। हिंसा के बाद सोमवार को बुलंदशहर से भागकर Sopore आ गया था।
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और हर अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं।